आज हम करेंगे class 8th NCRT की exercise 12.1 का question number 4 question number 4 में हम एक गरना है evaluate evaluate का हमारे पास first part है 8 raise to power minus 1 into 5 raise to power 3 upon 2 raise to power minus 4 तो कैसे करेंगे इसका तो हम लिख देंगे 8 raise to power minus 1 को लिख देंगे हम 1 upon 8 into 5 raise to power 3 को लिख सकते हैं 5 into 5 into 5 और यह जो 2 की power minus 4 है जब हम इसको पूरे को उपर लेके जाएंगे तो इसकी जो term है वो change हो जाएगे ठीक है यह हमारा के बन जाएगा उपर जाकर के 2 की power 4 हो जाएगा ठीक है तो अब इसको solve कर लेंगे सबसे पहले यह जाएगा हमारा 1 over 8 into 5,5 is a 25,25 is a 125 into 2 into 2 into 2 into 2 ठीक है तो 2,4 is a 8 और 2,2 is a 4,2 से 2 cancel हमारे पास बचा कितना 125 into 2 याने कि आगे आपके पास 250 answer second part है इसका second part में हमें दिया है 5 raise to power minus 1 5 raise to power minus 1 into 2 raise to power minus 1 और bracket लगा कर बाहर दिया आपके पास 1 over 6 ठीक है यहाँ क्या करेंगे इसको के लिख सकते हैं 1 over 5 लिख सकते हैं into इसको लिख सकते हैं 1 over 2 ठीक है और into 1 over 6 तो इसको करेंगे हम तो कितना आएगा 1 upon 5 into 2 याने कि 10 ठीक है इसको आप bracket में रखो और 1 over 6 बाहर लिखो अब 1 1 जा तो 1 होगा 10 6 जा 60 और यही आपका answer है अब देखते हैं इसका third part क्या है तो यह question number 4 में न 2 पार्ट ठीक है अब यह हमारा question number 5 question number 5 है हमारा इसमें हमें क्या करना find the value of m find the value of m first part है हमारे पास 5 raised to power m divide by 5 raised to power minus 3 equal to 5 raised to power 5 ठीक है तो देखो यहाँ पर ध्यान से क्या करेंगे हम यह हमारे पास क्या है 5 raised to power m है और equal to में हमारे पास यहाँ पर क्या है 5 raised to power 5 है और यह divide में है ठीक है यह divide में है तो हम क्या करेंगे देखो अब ये जो हमारे पास 5 raised to power m divide में 5 raised to power minus 3 है आप सभी जानते हैं इसको हम क्या लिख सकते हैं देखो किसकी तरह दिख रहे है आपको ये दिख रहे है हमें a raised to power m divide by a raised to power n जो क्या बनता है a raised to power m minus n ठीक है ये हमारे पास इसका formula है अब हम क्या करेंगे ये 5 है तो इसको हम 5 विख देंगे यहाँ पर भी 5 थे कोई बात नहीं और यहाँ क्या जाएगा M के प्लेस में M आएगा और यहाँ पर क्या माइनस 3 था ठीक है तो उपर जाकर वो क्यों हो जाएगा प्लस 3 देखो हमने क्या किया यहाँ पर देख लो 5 raise to power M लिखा 5 raise to power minus 3 लिखा equal to 5 raise to power 5 लिखा ठीक है फिर क्या गिया यह जो minus 3 था उपर जाके प्लस हो गया तो equal to आपके पास के रहा 5 raise to power 5 देखो ध्यान से तो 5 से यह 5 cancel हो गया ठीक है और हमारे पास बचा कितना M plus 3 equal to यह 5 M equal to कितना आगे 5 minus 3 3 यह 3 वहाँ जाके minus होगे M equal to कितना आगे आपके पास 2 answer ठीक है M की value कितनी आगे 2 अब इसका हमारे पास है question number 6 question number 6 में हमें दिया है इसमें हमें करना है evaluate evaluate ठीक है evaluate में हम क्या करेंगे first part हमें दिया है first part में है हमारे पास 1 upon 3 और इसकी power में है minus 1 minus 1 upon 4 और whole power में है minus 1 ठीक है तो इसको कैसे करेंगे आप देखो यह क्या है हमारा इसको हम क्या करेंगे ultra लिख देंगे 3 लिख देंगे ठीक है और power तो दोनों की बिल्कुल सेम है तो 3 यानि कि 3 upon 1 आएगा न और यहाँ पर क्याएगा minus 4 upon 1 आएगा तो इसको मैंने 3 minus 4 लिखा कोई बात नहीं bracket लगा दो और minus 1 आपको दिख रहा तो minus 1 यहाँ पर हम ले लेंगे ठीक है अब यह minus 1 ले लिए आपके पास कितना आ गया इसको minus करो तो यह आपके पास आएगा minus का 1 और इसकी power minus 1 ठीक है अब हम इसको कैसे लिख सकते हैं यहाँ पर inverse बन गया है ठीक है क्या बन गया inverse तो इसको हम लिख सकते हैं 1 upon minus 1 ठीक है और 1 upon minus 1 का मतलब क्या हुआ कर देते थे इसलिए इस part का answer क्या हो गया minus one अब second पार्ट है सका second पार्ट में हमें दिया है five upon eight देश्ट पार minus seven into eight upon five raise to power minus four ठीक है तो इसको क्या करेंगे अब इसको बिल्कुल सेम सेमाच की तरह करेंगे हम इसको उल्टा लिख देंगे इसको हम गुमागे लिख देंगे यानि कि यह बन जाएगा 8 upon 5 raise to power 7 into इसको लिख देंगे 5 upon 8 raise to power 4 ठीक है अब ऐसा करेंगे कि 8 के साथ यह 7 भी जाएगा 5 के साथ यह 7 यानि कि 8 raise to power 7 upon 5 raise to power 7 बन जायएगा into फाइव रेस्ट टू पावर फोर अपोन एट रेस टू पावर फॉर बन जाएगा अब भी किलेए बात अब इसके बात क्या गरेंगे हम यहां पर दो है अप्स्था अगर हम इसको कुछ इस तरह करें कि गये कि यहां पर और 8 यहाँ पर है यानि कि इसको थो हम 8 लिख सकते हैं 8 raised to power 7 और जम हम इस 8 raised to power 4 को उपर लेके जाएंगे तो minus हम यहाँ पर 4 कर देंगे ठीक है यहाँ पर न थोड़ी mistake हो गई हमसे 5 raised to power 4 था न यह उपर जाके ठीक है यहाँ 4 आएगा और यह minus का 7 आएगा क्लियर बात क्योंकि 5 raised to power 7 उपर गया यहाँ आजाएगा आपके पास 5 की power minus 3 तो 8 raised to power 3 तो हमारा कितना बन जाएगा इसको ऐसे रखो और into इसको हमके लिख सकते है 1 upon 5 cube ठीक है और यह बन गया आपके पास 8 upon 5 whole cube क्लिर है बात देखो 8 की power भी 3 है 5 की power भी 3 है तो यहाँ पर 8 बन जा 8 किया 8 की power भी 3 और 5 की power भी 3 इसलिए हमने इसको एक बारी लिख दिया अब 8 को हम जब 3 बार multiply करेंगे हमारे पास आएगा 5 1 2 और 5 को करेंगे तो हमारे पा 25 तो यह रहा आपका इस पार्ट का answer question number 6 भी हमारा complete अब देखते है question number 7 को 7th number में हमें क्या करना है simplify करना है ठीक है तो 25 into t raise to power minus 4 और upon में दिया 5 raise to power minus 3 into 10 into t raise to power minus 8 और t हमारे पास क्या दिया है does not equal to 0 तो इसका काम तो कोई नहीं है ठीक है यहाँ पर क्या आजाएगा 25 into t raise to power हमारे पास है minus 4 clear बात अब हम क्या करेंगे यहाँ से 5 minus 3 को उपर ले जाएगे तो आपके पास कितना आएगा यह 5 की power आजाएगा यह 3 और into इस t की power minus 8 को भी उपर ले जाएगे तो t की power कितनी आजेगी positive 8 और upon में हम रखेंगे सिरफ 10 को अब यहाँ पर 25 रखो अब देखो t यहाँ पर भी है यहाँ पर भी है तो t की power क्या बन जाएगी बे सेम है तो हम एक बार t लिख देंगे और यहाँ पर क्या गरो minus 4 plus 8 कर देंगे clear बात अब देखो यहाँ पर बसते हैं हमारे पास 5 raise to power 3 तो इसको हम 3 बार लिख देंगे 5 into 5 into 5 upon 10 आ गया ठीक है यहाँ से 25 into t की power कितनी आ रही है t की power हमारे पास आ रही है 4 तो t की power 4 लिख दो into 5 into 5 यह बन जाएगा 125 और 125 अच्छा देखो यहाँ से अगर हम इसको काड़ दें 5 to the 10 आ गया ठीक है यह आ गया 25 25 25 25 करेंगे multiply तो हमारे पास कितना आ जाएगा यह दिख 25 लिखो upon में 2 अब 25 into 25 625 t raise to power 4 upon 2 आपके पास answer आ ठीक है अब है इसका second part तो second part में हमारे पास दिया है 3 raise to power minus 5 into 10 raise to power minus 5 into 125 डिवाइड में है हमारे पास 5 raise to power minus 7 into 6 raise to power minus 5 बिल्कुल सेम इसी की तरह करेंगे देखो 3 raise to power तो हम कर देंगे क्या 3 raise to power minus 5 कर देंगे into 10 raise to power minus 5 जो हमारे पास question है उसको लिख दिया हमने उपर अब जो निचली टाम से उसको भी उपर ले जाएगे तो 5 raise to power आ जाएगा आपके पास 7 और इसको जब हम उपर लेके जाएग ठीक है तो 125 को हम अलग रख देंगे separate कर देंगे और यहाँ देखो आपके पास क्या क्या है पहले तो आप इस 125 को separate कर दो यहाँ जाएगा 3 की power minus 5 into 10 raise to power minus 5 into 5 raise to power 7 into 6 raise to power 5 into 125 अब देखो यहाँ पर हमारे पास क्या है 10 है यहाँ पर 5 है तो 3 को तो हम ऐसे लिख देंगे 3 raise to power minus 5 into हम इसको के लिख सकते है 2 into 5 लिख सकते है 2 multiply 5 ठीक है अगर हमने इसको 2 multiply में 5 लिखा तो इसकी power कितनी आजएगी minus की 5 प्लीर है बात अब 5 हमारा as it is रहेगा 5 raise to power 7 into 2 into 3 लिख सकते है 2 into 3 हम इसको लिख सकते है raise to power 5 into 125 ठीक है अब देखो 3 की power आ गए minus 5 into 2 की power भी minus 5 होगी into 5 की power यहाँ से minus 5 होगी into 5 raise to power 7 into 2 की power आ जाएगी आपके पास 5 into 3 की power आ जाएगी 5 into 125 लिख सकते है बात अब यहाँ पर देखो यहाँ पर भी 3 है यहाँ पर भी 3 है याने की 3 हमने ले लिए एक बार और इसकी power है minus 5 और इसकी पावर है प्लस 5, तो इसको आप इस तरह से लिख दो, फिर multiply का sign लगाओ, 2 यहाँ पर भी है, 2 यहाँ पर भी है, तो 2 को ले लिया, 2 की पावर माइनस 5, और इसकी पावर हमारे पास क्या है, प्लस की 5, ठीक है, अब बसते हमारे पास यह 5, और यह 5 इंटू 5 की पावर माइनस 5, इंटू 5 की पावर, इहाँ पर हम कर देंगे प्लस 7, ठीक है, और यहाँ बचा आपके पास 125, अब देखो इसको काट देंगे तो आपके पास कितना आएगा 3 की पावर 0 इंटू 2 की पावर 0 इंटू 5 की पावर 0 ठीक है और इंटू 125 आपके पास ये आ गया तो इसकी पावर 0 यानि की आपके पास कितना आएगा 1 2 की पावर 0 1 अच्छे यहां पर ना यार सोरी माइनेस 5 प्लस 7 है तो यह आएगा 2 ठीक है कितना आएगा 2 यह बन गया 5500 25 इंटू 125 इंटू 125 क्लीर है बात तो आपका आंसर कितना आ गया हम इसको और इसको मल्टिप्लाई कर देंगे 125 से 25 को मल्टिप्लाई करने पर हमें मिलेगा 3125 आंसर ठीक है तो यह थी हमारी एक्सरसाइज 12.1 जो बिल्कुल इसी थी इसके बाद जो 12.2 है बिल्कुल सेम इसी की तरह वो भी है उसको भी सौल्व करेंगे हम तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो कोश्चन आपको क्लीरली समझाएं तो प्लीज लाइक शेर कुमेंट जरूर करें और अपने फ्रेंट्स के साथ जाद से जादा शेर करें थैंक यू